Hey guys, welcome back to my channel Jyoti vlogs triple seven. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ teej makeup look, जो कि बहुत ही इजी एंड सिंपल होने वाला है। वैसे सिंपल तो नहीं है, फिर भी थोड़ा है, क्योंकि तीज का लुक है तो जाहिर सी बात है तो कुछ ना कुछ तो हमें पहनना ही है, मेकअप तो करना ही होता है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, और जैसा कि तीज के दिन हम सभी लोग व्रत रखते हैं तो ज़्यादा तामझाम नहीं हो पाता है, तो सारी चीज़ों को रखते हुए, मतलब ध्यान में रखते हुए जो मैं खुद के लिए करती हूँ वो सारी चीज़ें मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। और साथ ही में एक सिंपल सा हेयर स्टाइल है जो कि बहुत ही सिंपल है और देखने में लगता है कि मतलब बहुत ही टाइम लगा होगा, लेकिन उसे टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है, बहुत ही ईजी होता है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को आगे करते हैं। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड मेरे चैनल को लाइक करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पे सनस्क्रीन लेंगे। सनस्क्रीन आप कोई भी ले सकते हो, डे हो या नाइट हो, जब भी कभी मेकअप होता है तो हमें सनस्क्रीन लगाना मस्ट होता है, क्योंकि ये हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। तो ये बहुत ज़रूरी होता है मेकअप से पहले अप्लाई करना। तो इसे हम अपने फेस पे एंड नेक पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। इसको लगाने के बाद हम प्राइमर लगाएंगे। प्राइमर में आप कोई भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल लिया हुआ है। एलोवेरा जेल स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, आप सभी को पता ही है। एंड ये प्राइमर का भी काम बहुत अच्छा से करता है। इसे हम अपने फेस पे एंड नेक पे अच्छे से हल्के हाथ से मसाज करते हुए लगाएंगे। एंड मसाज करने के बाद हल्के हाथों से इसे हम डैब डैब करेंगे। एंड जब आप डैब डैब कर लोगे तब आपको कुछ सेकंड इसको ऐसे ही छोड़ देना है एंड उसके बाद आपको मेकअप करना है। तो मेकअप के लिए मैंने यहाँ पर फाउंडेशन लिया, आप कोई भी फाउंडेशन ले सकते हो। मैंने लैक्मे का लिया है। इसे अपने पूरे फेस पे कुछ इस तरह से मैंने अप्लाई कर लिया है। मुझे बहुत पसंद है इस तरह से ऐसे ऐसे अप्लाई करना। एंड उसके बाद आप ब्यूटी ब्लेंडर से इसे अच्छे से मर्ज करके अच्छे से मतलब ब्लेंड कर लो, अच्छे से सेट कर लो। आप चाह चाहो तो इसे हाथ से भी कर सकते हो या फिर जो ब्रश आता है आप उससे भी कर सकते हो, जैसे भी आप ठीक समझो आप कर सकते हो। एंड इसे जितने अच्छे से हो सके उतने अच्छे से सेट करना है, क्योंकि यही बहुत मस्ट होता है मेकअप में। क्योंकि जितने अच्छे से आप इसको ब्लेंड करोगे ना, ये उतना ही अच्छा लुक क्रिएट करता है। एंड आपको तो पता ही है मेकअप करने के बाद मतलब कुछ देर बाद ही जो है जब वो सेट हो जाता है तब वो बहुत अच्छा लुक लेके आता है। तो ये ब्लेंडर पे ही डिपेंड करता है कि मेकअप आपका कैसे आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक क्रायलॉन का करेक्टर लिया है, क्योंकि मेरे फेस पे कई जगह टैनिंग है तो उसको छिपाने के लिए मैंने करेक्टर का यूज़ किया है। इसे मैंने अपने हाथों से ही मर्ज कर लिया है।
एंड फ्रेंड उसके बाद मैं यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने इसे अपनी आंखों पे भी लगा, क्योंकि मेरे आंखों पे थोड़ा ब्लैक ब्लैक सा है एंड फोरहेड पे भी मेरे कुछ ब्लैक ब्लैक से ऐसे टैनिंग सा, तो उस टैनिंग को छिपाने के लिए मैंने करेक्टर यूज़ किया है। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे कंसीलर लिया है। कंसीलर को मैंने बहुत ही हल्का रखा है और आप देख सकते हैं मेरा कंसीलर ख़त्म भी होने वाला है। तो मैंने कंसीलर को ऐसे ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लिया जिससे वो मेरे फाउंडेशन एंड करेक्टर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। एंड फ्रेंड उसके बाद मैंने यहाँ पे फेस पाउडर लिया हुआ है, क्योंकि फेस पाउडर बहुत ज़रूरी होता है। आप उसकी जगह कोई भी लूज़ पाउडर ले सकते हो। ये ये सारी चीज़ें जो है हमारे फाउंडेशन हमारे मेकअप को सेट करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो सारा बेस अप्लाई करने के बाद आप फाउंड मतलब पाउडर ज़रूर अप्लाई करो अपने फेस पे एंड उसके बाद आगे का प्रोसेस। तो फ्रेंड उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने आईब्रोज़ को फिल किया है, जिसके लिए मैंने सबसे पहले कॉम किया है। एंड उसके बाद जो आईब्रोज़ वाले किट आते हैं ना, तो उसमें जो ब्राउन शेड होता है वो मैंने लिया है, उससे मैंने अपने आईब्रोज़ को जो है एक लुक दिया है। वैसे तो मेरे आईब्रोज़ को ज़्यादा सेट करने की ज़रूरत नहीं होती है। एंड उसके बाद फ्रेंड मैंने आई मेकअप शुरू कर दिया है, जिसके लिए मैंने इनर कॉर्नर में golden eye shadow and outer के लिए रेड लिया है। रेड आई शेडो मेरे पास नहीं था तो मैंने एक लिक्विड लिपस्टिक लिया है। आप भी कभी ऐसा ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है।
एंड उसके बाद उसे भी ब्रश से अच्छे से मिक्स एंड मैच कर लेना है।
एंड उसके बाद फ्रेंड आपने देखा है कि मैंने यहाँ पे ब्लैक जेल वाला लाइनर लिया है, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आपको कैसा लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताना। जेल वाले से क्या होता है ना कि बहुत ही अच्छा लुक आता है और वो एक नेचुरल लुक देता है। उससे जो लुक आता है ना वो मुझे और किसी से भी नहीं मिलता है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद है, किसी को कुछ पसंद है, किसी को कुछ पसंद है, लेकिन मुझे तो ये जेल वाला लाइनर बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आपने देखा है कि मैंने एक विंग लाइनर क्रिएट किया है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड उसके बाद मैंने मस्कारा लिया है जो कि मैंने अपने अपर एंड लोअर में अप्लाई किया है। एंड उसके बाद मैंने काजल की जगह यहाँ पे ब्राउन आई शेडो लिया है। आप कभी इसको काजल की तरह ट्राई करना, सच में फ्रेंड आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगा, आप काजल भूल जाओगे। एंड फ्रेंड आपने देखा है ना कि ये कितना अच्छा लुक आ रहा है। एंड उसके बाद मैंने अपनी लिप को एक कॉफ़ी कलर से अच्छे से शेप दिया है, मतलब लाइनर से बहुत ही अच्छे से शेप दिया है। एंड उसके बाद मैंने हनी बनी का रेड वाला जो शेड होता है मैंने उसे लिया है। उसे एक कॉफ़ी के मतलब कॉफ़ी कलर के साथ मिक्स करने के बाद ये बहुत ही अच्छा लुक आता है। इसे आप अप्लाई करने के बाद हल्का सा मर्ज करो एंड मर्ज करने के बाद फ्रेंड आप देखोगे ना बहुत ही अच्छा लुक आएगा। कभी कभी होता है ना कि हमें अचानक से कहीं जाना होता है और हमें मेकअप करने का बिल्कुल भी मूड नहीं होता है, तो सच में फ्रेंड आप ये वाला ज़रूर ट्राई करना। आप कॉफ़ी कलर का लाइनर ले लेना एंड रेड लिपस्टिक उसे अप्लाई करने के बाद हल्का सा बस आप
मिक्स कर लेना। आप देखोगे कि आपका जो एक लिपस्टिक है ना, वो आपके पूरे चेहरे में ही चार चाँद लगा देगा, मतलब बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना एंड आपको ये लुक कैसा लगा आप कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। एंड फ्रेंड उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लश लिया जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, मेकअप में ये मेरा फेवरेट है और इसे मैं खूब ढेर सारा, मतलब जितना मुझे मन होता है ना उतना लगाती हूँ। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे एक सिंपल सी बिंदी ली है एंड आप देख सकते हैं कि मेरा जो लुक है, जो मेकअप है, वो कितना ही प्यारा लग रहा है। और फ्रेंड उसके बाद हम चलते हैं एक सिंपल सी हेयर स्टाइल की तरफ, जो अभी मैं आपके सामने आपको करके दिखाऊंगी। इसके लिए आपको एक सीधी सी मांग निकालनी है जो कि बहुत ही मुश्किल से निकल पाई, क्योंकि मैं सीधी मांग जल्दी निकालती नहीं तो इसलिए जल्दी निकलती नहीं है। सीधी मांग निकालने के बाद आगे के थोड़े से बालों को कुछ इस तरह से पार्टीशन करने हैं एंड उसके बाद जो पीछे का बाल है उसे लेके आपको एक सिंपल सी पोनी टेल करनी है। आप कोई भी मोटा सा रबड़ लेके आप एक पोनी टेल कर सकते हो और मोटा रबड़ रहेगा तो वो अच्छे से टिका रहेगा, क्योंकि हमें पूजा में सर पे पल्लू लेना होता है। उसके बाद जूड़ा बनाने के लिए कुछ इस तरह से मार्केट में बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, तो आपको ले लेना है। एंड उसके बाद उसे कुछ इस तरह से अच्छे से मैनेज करके पूरा अच्छे से सेट करके सारे बालों को कलेक्ट करके पिनअप कर लेना है you pin की मदद से। एंड उसके बाद फ्रेंड आप देख सकते हो जितने भी छोटे छोटे बाल होते हैं ना उसको अच्छे से आप पिनअप कर लें। एंड जो आगे का पोर्शन है उसे ऐसे ट्विस्ट करते हुए घुमाते हुए पीछे लेके जाना है एंड उसे पिन से सिक्योर करना है। एंड अपने हाथों से उसे फूला, मतलब एक होता है ना फूला फूला सा लुक देना है। एंड दूसरी तरफ भी सेम आपको ऐसे ही करना है, ट्विस्ट करते हुए अपने बालों को पीछे लेके जाना है एंड पिन से अपने सिक्योर करना है एंड उसको ऐसे अपने हाथों से हल्का सा खींचते हुए एक लुक देना है। तो आप देख सकते हो कि मेरा बाल बन चुका है। जो जूड़ा बनाने के लिए फ्रिल आता है ना, ये तो हर किसी के पास होना ही चाहिए, ये बहुत ही काम की चीज़ होती है। जब भी आपके घर में पूजा पाठ हो, कोई तीज त्यौहार हो और आपके पास टाइम नहीं है तो आप कोई भी रफली सा जूड़ा बना के इसको ऊपर से लगा सकते हो एंड गजरा वजरा कुछ अच्छे से सेट करके, मतलब बहुत ही अच्छा लुक आता है। एंड फ्रेंड आप देख सकते हो कि ये है मेरा फाइनल लुक। एंड आपने सोचा भी नहीं होगा कि कम से कम मेकअप में इतना अच्छा लुक कैसे क्रिएट हो सकता है। एंड हेयर स्टाइल देख के तो लग रहा है कि कितना ज़्यादा ताम झाम लगा होगा, लेकिन आपने देखा ना कि कितनी आसानी से ये बन गए। तो इस चीज़ पे आप यही हेयर स्टाइल अपनाना। एंड आपको मेरा लुक कैसा लगा कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। फिलहाल मुझे तो ये लुक बहुत पसंद आया।
हे गाइस, तो उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए और पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिए। एंड प्लीज़ कुछ तो रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिए, क्योंकि आप लोग कोई रिस्पॉन्स नहीं देते हैं। एंड प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड मिलते हैं आपसे ऐसे ही uh, किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Bye bye, have a good time.